जी हाँ साथियों, आपको इस वीडियो में हम बताने वाले कि आप फेसबुक में जो इंस्टाग्राम लिंक है या फिर इंस्टाग्राम लिंक हो चुका है उसमें उसको आप Disconnect कैसे कर सकते हैं, यानी फेसबुक से इंस्टाग्राम को हटाना चाहते हैं तो उसे कैसे हटा सकते हैं, इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियोज़ को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। आपको तो पहले फेसबुक में जाना है तो आपको पता ही है। चलिए फेसबुक में चलते हैं। फेसबुक में आ जाने के बाद हमको जहाँ मिलेगा इंस्टाग्राम, उसको इंस्टाग्राम से इंस्टाग्राम को हटा देंगे फेसबुक से, ठीक है। तो यहाँ आ जाने के बाद आपको थ्री लाइन का बिंदु दिखाई दे, यहाँ पे प्रेस करना है। यहाँ पे प्रेस आप जब कर लेते हैं तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, आपको सेटिंग की ओर चलना है, ठीक है। तो चलिए नीचे सेटिंग है, यहाँ पे प्रेस कीजिए। फिर ऊपर एक और सेटिंग में अंदर एक बार जाना पड़ेगा, तो यहाँ पे प्रेस कीजिए। ऊपर दो दो सेटिंग, उसमें नहीं जाना है, नहीं तो बैक चले जाइएगा। यहाँ पे प्रेस कीजिए। यहाँ पे प्रेस करने के बाद ये खुलेगा। ऐसा खुल जाने के बाद इसमें बहुत सारा सेटिंग आता है, लेकिन आपको पता नहीं है कहाँ जाना है, ठीक है। हम भी बहुत रिसर्च के बाद आपको बता रहे हैं, तो वीडियो को स्किप किए बिना देखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सी मोर इन अकाउंट लिखा हुआ है, ये यहाँ इस पर प्रेस कीजिए। इस पर आप जब प्रेस करते हैं, ठीक है, इस पर जब प्रेस हो गया है तो प्रेस हो जाने के बाद इसमें भी बहुत सारे अकाउंट का ऑप्शन खुल गया है, लेकिन आपको जाना कहाँ है, आप हमारी बातों को ध्यान में रखते हुए यहाँ अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, आपको अकाउंट पे प्रेस करना है। यहाँ तक ही नहीं, यहाँ करने के बाद और प्रक्रिया देखिए, आप यहाँ तक आ गए हैं तो रिमूव का ऑप्शन है, ठीक है, स्किप मत कीजिएगा, समझ समझ में नहीं आ सकता है आपको, ठीक है। देखिए ध्यान से, यहाँ ये मेरा फेसबुक अकाउंट हुआ, ठीक है, और देखिए नीचे सारा तीन तीन इंस्टाग्राम इससे लिंक है, ठीक है, तीन तीन इंस्टाग्राम लिंक है। इसमें मेरा मेन है सबसे नीचे वाला, जो मैं नीचे वाला में स्टोरी लगाता हूँ फेसबुक पे तो ये इंस्टाग्राम इस पर चला जाता है, और इंस्टाग्राम पे लगाता हूँ तो फेसबुक पे चला आता है, यानी दोनों जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो अभी हम रिमूव कर देंगे तो अब फेसबुक पे लगाएंगे तो मेरा फेसबुक पर ही रहेगा, ठीक है। इसको रिमूव कर देंगे तो अगर इंस्टाग्राम पे लगाएंगे तो इंस्टाग्राम पे, यानी दोनों अब कनेक्ट नहीं रहेगा, Disconnect हो जाएगा, हट जाएगा। तो चलिए रिमूव पर प्रेस करते हैं नीचे वाला पे, ठीक है। इस पर हम प्रेस किए, इस पर जब हम प्रेस करते हैं तो नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मांगता है, ठीक है, नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मांग रहा है तो इसको हम कंटिन्यू करेंगे, आप भी कर दीजिएगा, ठीक है। आप हमारी बातों को ध्यान रखते हुए जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे करते रहेगा। ऐसा आ जाने के बाद देखिए लिखा हुआ है रिमूव चंदन यादव तीन सौ इक्यासी, ये मेरा यूजर नेम है जो मेरे इंस्टाग्राम का है, ठीक है। तो इस पर हम प्रेस करेंगे, तो इस पर प्रेस कर दिए। इस पर जब हम प्रेस कर देते हैं तो एक गोल गोल नचता है, गोल गोल नचने के बाद ये डायरेक्ट टिक लगेगा, यानी ऐसा होगा। और देखिए ये लिखा गया चंदन यादव तीन सौ इक्यासी रिमूव हो चुका है। अब मेरा उससे रिमूव हट चुका है, Disconnect हो चुका है। देखिए इसमें मेरा अब दो ही है, मैं चाहूँ तो इस पर भी प्रेस करके इसको भी ऐसे करके और ऐसे करके और इसको भी मैं हटा सकता हूँ, Disconnect कर सकता हूँ। यानी आप कह सकते हैं जी फेसबुक से इंस्टाग्राम को कैसे Disconnect करें, कैसे हटाए, वो मैं आपको सिखा दिया हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए और कमेंट में एक अच्छा कमेंट जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।